नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg। सावन का महीना शुरू हो चुका है सत्रह जुलाई से ही और सोमवार, पहला सोमवार इस बार 22 जुलाई को है, दूसरा सोमवार 29 जुलाई को और तीसरा सोमवार 4 अगस्त, फिर 11 अगस्त को चौथा सोमवार है। यानी इस बार के सावन के महीने में चार सोमवार हैं और शिव जी को प्रसन्न करने के लिए ये चार सोमवार ही काफ़ी हैं। वैसे तो पूरे सावन में आप हर दिन शिव जी को ही समर्पित है, क्योंकि पूरे सावन के महीने में एक महीने तक शिव जी शिवालय में, शिवलिंग में विराजते हैं। और केवल सोमवार को भी अगर आप पूजा करते हैं तो शिव जी की कृपा बहुत आसानी से मिल जाता है। वैसे तो सोमवार के व्रत रखती हैं सभी महिलाएँ, पुरुष भी रखते हैं, बच्चे भी रखते हैं। जो सुहागिन हैं वो अपनी पत्नी की, पति की लंबी आयु के लिए रखती हैं, सौभाग्य के लिए रखती हैं। और जो लड़कियों का शादी नहीं हुआ है जिनका, वो अच्छे पति, बिल्कुल भोलेनाथ की तरह भोला भाला पति प्राप्त करने के लिए रखती हैं। और शिव जी को प्रसन्न करने के लिए रुद्राक्ष भी आप अर्पित कर सकते हैं और धारण भी कर सकते हैं। वैसे रुद्राभिषेक जरूर करनी चाहिए इस सावन के महीने में, किसी भी एक सोमवार को आप कर सकते हैं और सोमवार के चारों ही व्रत करना उत्तम रहता है। आप महिला हैं, मान लेते हैं नहीं कर पा रहे हैं तो दो सोमवार का व्रत जरूर कीजिएगा, एक शुक्ल पक्ष का, दूसरा कृष्ण पक्ष का। दोस्तों, इस व्रत में आप एक काम जरूर कीजिएगा, आप अपने घर से ही लोटे में जल भर कर ले जाइएगा। शिवालय का जल शिव जी को अर्पित ना करें, घर से ले जाएं। अगर आपके पास कोई पवित्र नदी सरोवर है, गंगा जल है, तो वो लेकर जाएं। और फिर सावन के महीने में शिव जी को एक लोटा जल अर्पित करें। बेलपत्र कम से कम 108 अर्पित करना चाहिए। अगर आपके पास 108 नहीं है, मान लेते हैं पाँच छः ही है, तो पाँच छः से ही हो जाएगा आपका गिनती। आप पुष्प गिन के रख लें, मिश्री के दाने गिन कर रख लें, बादाम रख लें 108, और फिर बेलपत्र जैसे आपके पास मान लेते हैं 10 है, तो आपने एक एक करके बेलपत्र पर चंदन से राम लिखिए और शिव जी पर अर्पित करें उल्टा करके। फिर उसी बेलपत्र को उठाइए, धोइए, फिर से लिखें और अर्पित कीजिए। और हर बार जो हमने जैसा कहा काउंटिंग अच्छी होगी, वो बादाम या मिश्री जो रखे हैं उसे साइड करते चले जाएं। इस तरह से आपकी गिनती पूरी हो जाएगी। आपने हमारा कहने का तात्पर्य समझ लिया होगा। इस तरह से आप 108 बेलपत्र अर्पित कर सकती हैं। या आपके पास है तो अच्छी बात है, अगर एक भी बेलपत्र नहीं है तब आप शिवलिंग पर से ही एक बेलपत्र ले लें, धोकर फिर से अर्पित आप कर सकते हैं, उतना ही फल मिलेगा। ऐसा भी हमारे शास्त्र में विधान है। दोस्तों, सोमवार के दिन आप व्रत कीजिए और इस दिन अन्न मत खाइएगा, नमक मत खाइएगा। आप इस दिन आलू खा सकते हैं क्योंकि आलू भी फल में आता है। बाकी सारी मौसमी फलों को आप खा सकते हैं।
सोमवार का व्रत करने के बाद इस दिन अन्न का दान करना चाहिए गरीब लोगों में, खाने पीने की वस्तुओं का दान जरूर करना चाहिए। और शाम के समय, चूँकि शिव जी की पूजा प्रदोष काल में होती है, इसलिए आप शाम के समय शिवलिंग के पास एक दिया जरूर जलाइएगा, घी का दिया जलाइएगा और उसमें दो लौंग जरूर डालिएगा ताकि जीवन की तमाम परेशानियां जलकर खत्म हो जाए। और ये जो लौंग होगा वो घी में रखिएगा, बाती के पास मत रखिएगा। और जब भी दीपक आप जलाते हैं पूजा के समय, ध्यान रखिए कि बातियां जैसे जले नहीं, सिर्फ घी जल जाए और बातियां रह जाए, क्योंकि वो भी एक तरह से दोष लगता है। इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। और शिव जी महाशिवालय में ही बैठकर नमः शिवाय नमः शिवाय का जप कीजिएगा। और अगर आप अपने परिवार के लिए कर रहे हैं फास्ट, तब फिर ओम नमः शिवाय का जप कीजिएगा। कम से कम 108 बार जप करें, आपकी तमाम मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। और हर सोमवार को ऐसा ही आप पूजा करें। अगर संतान की कामना है तो शिवलिंग पे घी अर्पित करें। सुख शांति चाहिए तब दूध अर्पित करें। समस्त मनोकामना पूर्ति के लिए बिल्वपत्र अर्पित करें। और अगर जीवन में आपको लगता है अपने घर नहीं है, गाड़ी नहीं है, बंगलो नहीं है, तब गन्ने का रस रस से शिव जी का अभिषेक करें। कर्ज से मुक्ति के लिए शहद से अभिषेक करें। इस तरह से पूजा करके जीवन में ढेर सारी खुशियों को प्राप्त कर सकते हैं। हम फिर मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। हर हर Mahadev. फिर मिलेंगे।